नमस्कार एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर आज हम बात करेंगे आने वाले UP triple S C VDO RE-EXAM 2022 को लेकर। आप सभी को पता है कि आयोग के अनुसार आपका पेपर होने वाला है, मार्च 2022 में होने वाला है। तो PREVIOUS YEAR के पेपर को हम लोग यहाँ पर करेंगे डिस्कस, और PREVIOUS YEAR PAPER के बाद हम लोग लगातार आपको यहाँ पर प्रैक्टिस और जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है उनको लगातार मैं प्रैक्टिस कराता रहूँगा, जो चाहे आपका हिंदी का हो या जीएस का या आपका हो रीजनिंग का, ठीक है। तो जीएस का टॉपिक आज हम देखेंगे, टॉप के 50 क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे गए थे और क्या क्वेश्चन है, कैसे कैसे प्रश्न आपके पेपर में आएंगे और किन किन बातों को आपको ध्यान में रखना है, वो सारा यहाँ पर आपको मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए क्लास आज की क्वेश्चन नंबर आपका दिया गया है पहला, कैलिस्टो, एमटी और एरियल सेंचुरी विभिन्न प्रकार के हैं, यह है क्या, आपको ये बताना है। Word art, font size, styles या फॉन्ट, इन्हें हम लोग फॉन्ट कहते हैं। आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बात करेंगे, इनमें से कौन सा इंटरनेट तक पहुंच प्रदान करता है, यानी कि इंटरनेट तक कौन पहुंच प्रदान करेगा, आपको ये बताना है। पहला आपका है M N P, I S P, spreadsheets या सर्च इंजन। तो आंसर आपका रहेगा यहाँ पर जो है I S P. इस बात को यहाँ पर आपको ध्यान में रखना, रखना है और पेपर के लिए आपका ये काफी इंपॉर्टेंट आपका बन जाएगा, ठीक है। आगे यहाँ पर हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर आपका जो 103 पूछा गया है, यहाँ पर क्या बोला गया है कि पावर स्ट्रिप क्या है, आपको ये बताना है कि पावर स्ट्रिप है क्या। चार आंसर यहाँ पर आपके सामने दिया गया है। आंसर ए रहेगा, बी रहेगा, सी रहेगा या आपका ऑप्शन नंबर डी रहेगा। थोड़ा सा आपका बड़ा क्वेश्चन है, बट ध्यान से अगर आप इसको पढ़ेंगे तो इसका आंसर आप आसानी से कर पाएंगे। आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यह कई घटकों को एक पावर आउटलेट में प्लग करता है। तो इसका जो आंसर है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे यहां पर हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका है नंबर 4, निम्न में से कौन सा समूह एमएस एक्सेल के इंसर्ट टैब में मौजूद नहीं है। आंसर आपका ए रहेगा, आपका बी रहेगा, सी रहेगा या आपका डी रहेगा। अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे तो आपका आंसर रहेगा इसका, इस क्वेश्चन का रेखांकन, अनुच्छेद, लिंक या प्रतीक। आंसर नंबर आपका रहेगा बी, यानी कि अनुच्छेद। अगर आपको हिंदी में कोई भी क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो आप इसको इंग्लिश में भी यहाँ पर देख सकते हैं। क्वेश्चन आपका इंग्लिश हिंदी दोनों में रहेगा, ठीक है। यानी कि आंसर नंबर बी आपका रहेगा पैराग्राफ, ठीक है। तो एमएस एक्सेल के इंसर्ट टैब में टेबल, ठीक है, इसके अलावा आपका जो है लिंक, प्रतीक, रेखांकन, ये सब होता है, लेकिन पैराग्राफ नहीं होता। आंसर आपका रहेगा बी, यानी कि अनुच्छेद। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर आपका है 5, उत्तर प्रदेश का त्रिवेणी संगम निम्नलिखित नदियों में से किस संगम के स्थान, किस संगम का स्थान है, मतलब कौन कौन सी नदी आके यहाँ पर मिलता है।
तो ये बात तो सभी को बहुत अच्छे से पता होगा कि गंगा, यमुना और सरस्वती तीनों का यहाँ पर होता है मिलन। आंसर आपका इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखेंगे, क्वेश्चन आपका है कि इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश में विश्वविद्यालय नहीं है? तो यूपी में कौन सा विश्वविद्यालय नहीं है, आपको ये बताना है। आंसर इस क्वेश्चन का रहेगा यानी कि बरकत उल्लाह विश्वविद्यालय, ये यहाँ पर आपका नहीं पड़ेगा क्योंकि ये आपका एमपी भोपाल में है, ये आपका एमपी भोपाल में है, तो यही वाला इसका आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। बाकी इसके अलावा अगर यहाँ पर हम बात करेंगे तो बुंदेलखंड वाला आपका ये झांसी में है, और चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय की हम लोग बात करेंगे तो ये आपका रहेगा मेरठ में रहेगा, और गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय की हम लोग बात करेंगे ये आपका है ग्रेटर नोएडा में, तो इसका आंसर नंबर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर आपका है 107, यानी कि नंबर सेवन क्वेश्चन, इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य नहीं है? आंसर ए रहेगा आपका, बी, सी या डी। तो आंसर नंबर इसका रहेगा डी, यानी गिद्दा। जो आपका गिद्दा है ये यहाँ पर यूपी का नहीं है, ये कहाँ का है? आपका पंजाब का है। तो इस बात को यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे नंबर एट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में Lalit Kala Akademi, national academy of art क्षेत्रीय केंद्र डॉट डॉट में स्थित है। कहां पर है? इलाहाबाद, लखनऊ, अलीगढ़ या आपका कानपुर। आंसर इसका रहेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लखनऊ। छठ पूजा में किस भगवान की पूजा की जाती है जो उत्तर प्रदेश, झारखंड और बिहार का एक बहुत ही महत्वपूर्ण त्यौहार है? तो छठ पूजा होता है भगवान सूर्य का होता है, यानी कि आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रवि। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन भी आपका एक महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर आपका है टेन। यहाँ पर क्या बोला गया, इलाहाबाद में कौन सा मेला नहीं लगता है? इलाहाबाद में कौन सा मेला नहीं लगता है? तो आपका आंसर रहेगा बैसाख मेला। बैसाख मेला आपका ये कहाँ लगता है? ये भारत और पाकिस्तान दोनों देशों में जो पंजाब का क्षेत्र है वहां पर लगता है। तो इस बात को यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर आपका है यहाँ पर 111। तो ये प्रश्न भी आपका रहेगा महत्वपूर्ण। यहाँ पर आपको इसका पूरा नाम बताना है कि इसका पूरा नाम क्या है, वो यहाँ पर आपको देखना है ध्यान से और आपको बताना है। इसका पूरा नाम रहेगा आंसर नंबर डी रहेगा, ठीक है, the associated chambers of commerce and industry of Uttar Pradesh. तो आंसर इसका रहेगा option number D. Question number आपका है ट्वेल्व, उत्तर प्रदेश राज्य कब अस्तित्व में आया था? आपको ये बताना है। तो अगर हम अस्तित्व की बात करेंगे कि अस्तित्व में आया कब, तो ये अस्तित्व में आया एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस को। आंसर नंबर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे बात करेंगे जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या कितना है। लगभग आपको बताना है कि आपका जो यूपी का जो पूरा टोटल जनसंख्या है वो कितना है। तो आंसर रहेगा इसका ऑप्शन नंबर आपका रहेगा बी, आगे यहाँ पर हम बात करेंगे, इनमें से कौन एक उत्तर प्रदेश का जिला नहीं है? तो देहरादून सिंपल सी बात रहेगी कि देहरादून आपका यूपी का जिला तो रहेगा नहीं, क्योंकि आप सभी को पता है कि देहरादून कहाँ पड़ता है। तो ये पड़ता है उत्तराखंड का राजधानी है आपका देहरादून, ठीक है। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे, क्वेश्चन आपका अगला दिया गया कि मोहनजोदड़ो शब्द का मतलब क्या है? मोहनजोदड़ो शब्द से आप समझते क्या हो? चार आंसर आपके सामने यहाँ पर दिया गया है। Answer A B C D में क्या टिक होगा, यानी कि माउंट, इसको बोलेंगे माउंड ऑफ द डेड, यानी कि मुर्दों का टीला या मृतकों का टीला। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर है सोलह, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में कौन सा कथन यहाँ पर आपका सत्य है, वो यहाँ पर आपको देखना है और आपको बताना है, ठीक है। तो अगर सभी ऑप्शन को देखेंगे तो आंसर जो ए है कि सिंधु लोग क्या करते थे, सिंधु लोग यहाँ पर क्या करते थे, यानी कि कपास का उत्पादन करने वाले पहले थे। तो इस बात को यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है, ये भी आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनेगा और ये प्रश्न आपके पेपर में रिपीट होते हैं, ठीक है। दिल्ली में कुतुब मीनार दुनिया का सबसे ऊंचा ईंट का बना मीनार है। इनमें से कौन से राजा ने इस निर्माण के इसके निर्माण में योगदान नहीं दिया? तो कौन से राजा होते हैं जो कि इसके निर्माण में योगदान नहीं देते हैं, उनका नाम आपको यहाँ पर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपका दिया गया सेवनटीन। अब अगर हम इस क्वेश्चन को देखेंगे तो आंसर आपका इसका रहेगा यानी कि option number C Alauddin Khilji. इन्होंने कोई भी यहाँ पर इसमें योगदान नहीं दिया, बाकी लोगों ने योगदान यहाँ पर दिया। नंबर आपका रहेगा 118 क्वेश्चन। अच्छा, यहाँ पर देखेंगे इसमें चार आंसर आपके सामने दिया गया है। घटना और तारीख के इन जोड़ों में से कौन सा आपका सही ढंग से मिल नहीं खाएगा? आंसर ए, बी, सी या डी। तो ये भी एक आपका महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है। अगर यहाँ पर देखोगे बीजी तिलक का, तो बीजी तिलक ने पूना में अपने मुख्यालय के साथ भारतीय गृह नियम लीग, ये 1914 यहाँ पर नहीं रहेगा, यही यहाँ पर आपका गलती है, ठीक है। इस बात को यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। तो इसका जो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आपका सी है, जो कि पूरी तरीके से आपका गलत है, यहाँ पर ये आपका मेल नहीं खाएगा, ठीक है। तो कुछ पॉइंट आपके हैं जिनको यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है और जो कि आपका इंपॉर्टेंट आपके पेपर के लिए रहेगा, ठीक है। आ, बाकी यहाँ पर आपका जो दिया गया है अन्य सारे यहाँ पर आपके बिल्कुल ठीक आपके रहेंगे। आगे यहाँ पर हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपका दिया गया है अगला, यानी कि 19। यहाँ पर क्या है, इनमें से अंग्रेजों ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को हराया था, तो ये कब हारे थे, कौन सा युद्ध होता है? तो सत्रह सौ सत्तावन में आपका प्लासी का युद्ध होता है और उस युद्ध में यहाँ पर हार होता है। वैसे ये आपका जो प्लासी वाला युद्ध है वो युद्ध नहीं था, एक मजाक था, क्योंकि युद्ध होता ही नहीं है, क्योंकि जो सेनापति होता है वही उनको धोखा दे देता है, ठीक है। तो मीर जाफ़र होता है ना, मीर जाफ़र इनका सेनापति होता है, वो उनको धोखा दे देता है। तो सिंपल सी बात है, यानी कि वो युद्ध युद्ध होता ही नहीं है, ठीक है। तो सत्रह सौ सत्तावन प्लासी का लड़ाई आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका है ट्वेंटी। जैन धर्म में तीन रत्न दिए जाते हैं और उन्हें निर्माण का मार्ग कहा जाता है, वे क्या हैं? वे हैं क्या, आपको यहाँ पर ये बताना है, ठीक है। आंसर ए रहेगा आपका, बी रहेगा, सी या डी। अगर हम इसको ध्यान से देखेंगे तो सही विश्वास, सही ज्ञान और सही आचरण, आंसर नंबर इसका आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र। तो सही विश्वास, सही ज्ञान और सही आचरण, इस बात को यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह भारत का एक संघ शासित प्रदेश है। निकोबार में जो आपके द्वीप हैं उनकी संख्या कितनी है, आपको यहाँ पर ये बताना है। तो आंसर ए रहेगा आपका, बी रहेगा, सी रहेगा आपका, डी रहेगा। तो यहाँ पर ये संख्या आपकी लगभग में रहेगी, एग्जैक्ट नहीं आपकी लगभग में है, ठीक है। तो अगर हम इन सभी ऑप्शन को देखेंगे तो लगभग कितना यहाँ पर आप टिक कर सकते हो कि लगभग कितना रहेगा, तो लगभग आपको हो जाएगा तीन सौ। वैसे यहाँ पर अगर हम देखेंगे कुल कितने हैं तो कुल लगभग जो है आपके पाँच सौ बहत्तर हैं, लेकिन यहाँ पर जो सबसे बड़ी संख्या है वो आपकी तीन सौ है, इसलिए हम तीन सौ को ही टिक कर देंगे, ठीक है। वैसे अगर हम देखेंगे सभी को मिला देंगे तो आपके पाँच सौ बहत्तर संख्या पहुँच जाएगी। नंबर क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपका है ट्वेंटी टू यानी कि बाईस, ये भी काफ़ी आपका एक महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है। और यहाँ पर आपको ये बताना कि कौन सा सही ढंग से मेल खाता है, तो आपका रहेगा इसका आंसर नंबर आपका बी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका दिया गया ट्वेंटी थ्री, इनमें से कौन सा महाद्वीप सही ढंग से अपने सबसे बड़े क्षेत्र से मेल खाता है? आंसर ए रहेगा आपका, बी, सी या डी। तो एशिया, इंडिया, अफ्रीका, कांगो का लोकतांत्रिक गणराज्य, उत्तरी अमेरिका का यूएसए और दक्षिणी अमेरिका का ब्राजील। तो अगर आप मैप को ध्यान से देखोगे तो ब्राजील सबसे बड़ा रहेगा दक्षिणी अमेरिका में। आगे देखेंगे कौन से यहाँ पर, यहाँ पर आपका संगत यानी गलत है, आपको ये पहचानना है। आ, दुनिया में सबसे बड़ी प्राणी ब्लू व्हेल है, दुनिया में सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन भारत बांग्लादेश के बीच में जो है, दुनिया की सबसे गहरी झील और दुनिया में सबसे बड़ा रेगिस्तान। तो गहरी झील की जब भी हम बात करेंगे तो यहाँ पर ये फिर प्रश्न आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि अगर झीलों की बात करेंगे तो सबसे गहरा जो झील है वो आपकी बैकाल झील पड़ती है, बैकाल जो कि रशिया में पड़ती है। तो ये सुपीरियर नहीं है, ठीक है, ये सुपीरियर यहाँ पर नहीं रहेगा, यहाँ पर आपका बैकाल होना चाहिए, ठीक है, सबसे अगर हम गहरी झील की बात करेंगे तो, तो आंसर नंबर आपका सी हो जाएगा। आगे यहाँ पर देखेंगे 125 यानी आपका ये क्वेश्चन नंबर 25 है, इनमें से कौन सा कम हिमालय या हिमाचल के महत्वपूर्ण पहाड़ी रिसोर्ट्स में से एक नहीं है?
आंसर ए रहेगा आपका, बी, सी या डी। तो सिंपल सा पड़ेगा बाणासुर, आंसर नंबर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। आगे देखेंगे, आगे यहाँ पर हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका दिया गया अगला कि इस नदी की कुल लंबाई उनतीस सौ किमी है और यह तिब्बत में शुरू होता है और इसी वहाँ पर जो है सांगपो के नाम से जानते हैं, ठीक है। और दिहांग नाम से इसको भारत में जानते हैं, अरुणाचल प्रदेश में यह प्रवेश करता है। और इसकी महत्वपूर्ण कई सारे कई सारे इसकी नदियां हैं जो इसकी सहायक वाली है, ठीक है, जैसे कि सुबन सेरी, कामेंग, धनसिरी, मानस, तीस्ता। तो ये इस नदी का नाम क्या है? इस नदी का नाम आपका रहेगा ब्रह्मपुत्रा। आंसर आपका सी हो जाएगा। आगे देखेंगे, भारतीय मानक मेरिडियन पांच राज्यों के माध्यम से गुजरता है और कौन सा राज्य यहाँ पर इसमें नहीं आएगा। तो ऐसे प्रश्नों को अगर आप मैप अगर आपके दिमाग में बना होगा तो ऐसे क्वेश्चन को आप बहुत आसानी से कर लोगे। बिहार आपका जो है वो झारखंड के बगल में पड़ेगा, ठीक है, तो वहां से तो बिल्कुल भी आपका साढ़े बयासी डिग्री जो आपकी मानक समय रेखा है वो यहाँ पर बिल्कुल नहीं जाएगा, ठीक है, क्योंकि बिहार आपका यूपी के ऊपर पड़ जाएगा, ठीक है, पूरब में पड़ जाएगा, तो वहां से नहीं वो निकलेगा, ठीक है, तो बिहार सिंपल से इसका आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे, संविधान द्वारा विचार की गई लोकसभा की अधिकतम जो सीट है वो यहाँ पर कितनी है, आपको ये बताना है। आंसर ए रहेगा, बी रहेगा, सी रहेगा या आपका डी रहेगा। तो यहाँ पर आपका रहेगा पाँच सौ बावन, ठीक है। एक बात आपको अच्छे से पता होगा कि यहाँ पर अभी क्या है, आपका जो एंग्लो इंडियन है उनको यहाँ पर हटा दिया गया, ठीक है। एंग्लो इंडियन का जो सीट है जो उनको मिलता था जगह वो अभी कम कर दिया गया है। तो ऑप्शन आप पेपर के अनुसार टिक करेंगे वहां पर, ठीक है, जैसा आपको ऑप्शन दिखेगा वैसा टिक करोगे। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे, क्वेश्चन आपका है 129, भारत के संविधान के किस संशोधन अधिनियम ने पंचायती राज को एक संवैधानिक निकाय बनाया? तो कौन सा यहाँ पर आपको होता है संशोधन, आपको ये बताना है। तो सिंपल सी बात है, यानी कि सही संशोधन होता है उन्नीस सौ बानवे में होता है और 73 नंबर का होता है। तो पंचायती राज को यहाँ पर जो है जोड़ा जाता है। अगला क्वेश्चन आपका है थर्टी, इनमें से कौन सा भारत में पंचायती राज की तीन स्तरीय प्रणाली में एक स्तर नहीं है? तो जब भी हम बात करेंगे पंचायती राज की बात करेंगे तो नगर वहां पर कहाँ आएगा? नगर तो बिल्कुल भी नहीं आने वाला। तो कुछ क्वेश्चन के आंसर आपको अपना कॉमन सेंस से आप दे सकते हो कि नगर कहाँ पर आ जाएगा। वहां नगर की तो बात ही नहीं क्योंकि हम पंचायत की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो मूल रूप से पंचायती राज एक त्रिस्तरीय प्रणाली है जिसमें कि ग्राम पंचायत ग्राम स्तर पर, पंचायत समिति ब्लॉक स्तर पर और जिला परिषद जिला स्तर पर आपका होता है। इस बात को आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर आपका दिया गया अगला, यहाँ पर क्या बोला गया कि इनमें से कौन सा भारतीय संविधान की एक महत्वपूर्ण विशेषता नहीं है। इन सभी ऑप्शन में कौन सा आपका विशेषता नहीं है, आपको ये बताना है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर इसका क्या रहेगा, इसका डी हो जाएगा, यानी कि इसे राज्य के राज्यपाल, सांसदों और विधायकों के परामर्श से संशोधित किया जा सकता है। तो बिल्कुल गलत हो गया, ठीक है। यहाँ पर ये तो बिल्कुल आपका गलत हो जाएगा। संविधान को यहाँ पर राज्यपाल कहाँ कर सकता है संशोधन वगैरह, बिल्कुल गलत हो जाएगा, ठीक है। तो बस इसका आंसर डी हो जाएगा। आगे देखेंगे, इनमें से कौन सा कारक नहीं है जो भारतीय संविधान के निर्माण में योगदान देता है? आंसर आपका ए रहेगा, आपका बी रहेगा, सी रहेगा या आंसर नंबर आपका इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यानी कि औद्योगिक क्रांति का कोई भी यहाँ पर आपका लेन देन इससे नहीं रहेगा, बाकी सबका रहेगा, ठीक है। आ, कुछ न कुछ लिया गया है सभी देशों से, चाहे आपका वो ब्रिटेन हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे आपका आयरलैंड हो, चाहे कनाडा हो, चाहे आपका ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे आपका जो है जर्मनी हो, चाहे आपका जो है रूस हो, रसिया हो, ठीक है। तो कुछ ना कुछ लिया गया है और सबसे ज़्यादा जो प्रभाव है वो आपका भारत सरकार अधिनियम 1935 का सर्वाधिक प्रभाव देखने को मिलता है भारत के संविधान में। आगे बात करेंगे कि भारतीय शासन के आगमन से पहले भारत की स्वतंत्र अर्थव्यवस्था थी और इसमें क्या शामिल नहीं था, तो पर्यटन यहाँ पर इसमें शामिल नहीं था। इस बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। थर्टी फोर देखेंगे, उन्नीस सौ इक्यावन की नई उदार आर्थिक नीति के परिचय के साथ भारतीय अर्थव्यवस्था ने इसके अलावा निम्नलिखित सभी के माध्यम से मौजूदा आर्थिक समस्याओं को संबोधित किया। तो आंसर आपका रहेगा औद्योगिकरण, इसका आंसर नंबर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। बाकी सारे यहाँ पर आपके रहेंगे वैश्वीकरण, निजीकरण और उदारीकरण आपका शामिल रहेगा। 135 देखेंगे, कुछ भारतीय अर्थशास्त्री ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की राष्ट्रीय आय का मूल्यांकन करने का प्रयास करते थे और इनमें से कौन शामिल नहीं है, आपको ये बताना है। इन सभी चारों में से कौन आपका शामिल यहाँ पर नहीं है, आपको ये बताना है। आंसर ए रहेगा आपका, बी, सी या डी। तो आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर इसका डी रहेगा, यानी कि महालानोबिस, इसका आंसर नंबर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। प्रशांत चंद महालनोबिस आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो ये प्रश्न भी आपका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है पेपर के लिए और कई सारी परीक्षाओं में ये बार बार पूछा गया है, तो इस बात को यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन सा बैंक और उसका टैगलाइन क्या है, असंगत है, गलत है, आपको ये बताना है। तो आंसर ए रहेगा आपका, बी रहेगा, सी या डी। तो पंजाब नेशनल बैंक यानी कि बढ़ती का नाम जिंदगी, इसका आंसर नंबर आपका ऑप्शन नंबर सिंपल सा बी हो जाएगा। ये क्या है, ये आपका एक गलत है, ठीक है। बाकी सारे यहाँ पर आपके सही रहेंगे। अच्छा, यहाँ पर देखेंगे कि पंजाब का फिर है क्या टैगलाइन, तो पंजाब का जो टैगलाइन है वो आपका है एक बैंक जिस पर आप विश्वास करते हैं, ये इसका टैगलाइन रहेगा।
Number question number thirty six हो गया, ठीक है। थर्टी सेवन पर हम लोग आ जाते हैं। नंबर थर्टी सेवन यहाँ पर क्या है कि गांधी जी के गाँव सर्वोदय के आदर्श ने बताया कि एक आदर्श गाँव को कुछ शर्तों को पूरा करना हो, होगा। इनमें से क्या शर्तों में नहीं है? तो क्या यहाँ पर नहीं आपको ये बताना है। आंसर आपका ए रहेगा, आपका बी रहेगा, सी रहेगा, या आपका ऑप्शन नंबर इसका जो है डी हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यानी कि सिंपल से क्या है कि बंधुत्व की भावना विकसित करने के लिए, यानी कि भाईचारे की भावना को विकसित करने के लिए पूजा स्थान एक दूसरे के बगल में बनाए जाने, ये बिल्कुल क्या है, गलत है। ये इनका यहाँ पर बिल्कुल भी उद्देश्य नहीं था, ठीक है। Number thirty eight, twenty one number का राष्ट्रमंडल खेल 2018 का वाक्य क्या था? तो क्या क्वेश्चन आपका जो है करंट अफेयर से भी पूछा गया है, तो कुछ प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे जो आपके करंट अफेयर के हैं, ठीक है। तो इसका आंसर है, अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, इस क्वेश्चन का क्या रहेगा, तो आपका रहेगा यानी कि share the dream, answer number आपका रहेगा बी, यानी कि सपनों को साझा करें। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे थर्टी नाइन, तो ये भी आपका करंट का क्वेश्चन है, तो अभी इसका कोई मतलब है नहीं, लेकिन फिर भी यहाँ पर मैं इसका आंसर आपको बता देता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये आपका PREVIOUS YEAR का मैं आपको करा रहा हूँ, इसका रहेगा जापान, ठीक है। आगे अभी हम आपको नया नया टेस्ट डेली कराएँगे, डेली आपकी प्रैक्टिस कराएँगे, जिससे कि एग्जाम में आप बहुत शानदार स्कोर अपना कर पाए, ठीक है। कंटिन्यू डेली लगातार बस आपको साथ में बने रहना है, ठीक है। इनमें से कौन सा आपका सही नहीं है? आंसर ए रहेगा आपका, बी रहेगा, सी या डी, चारों को देखेंगे और इनमें से कौन सा आपका बिल्कुल भी सही नहीं है, तो आंसर नंबर आपका इसका बी हो जाएगा, ये आपका सही यहाँ पर नहीं रहेगा, बाकी सारे आपके क्या है बिल्कुल सही रहेंगे, ठीक है। आंसर ए हो गया आपका, बी सी डी, तो बी गलत हो गया, बाकी सारे आपके बिल्कुल सही रहेंगे, ठीक है। ये किसके बीच में होता है? ये भारत और इंडोनेशिया का है, पाकिस्तान के बीच तो वैसे भी नहीं हो सकता है, ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान तो भारत का क्या है, एक दुश्मन है, राष्ट्र है, जो कि आतंकवादी घटनाओं को बस अंजाम देता है, पूरा आतंकवादी आपका देश है पाकिस्तान। 141 नीचे कुछ महत्वपूर्ण घटनाएँ और उनके तिथियाँ हैं जिन्हें 2018 में बनाया गया था, इनमें से कौन सा सही नहीं है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा आपका गलत है। तो आंसर ए रहेगा आपका, बी रहेगा, सी या डी, ठीक है। तो आंसर इसका रहेगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि आपका गलत है, क्योंकि एक मई यहाँ पर नहीं होगा, यहाँ पर आपको होगा बाईस मई, ये आपका बाईस मई को होता, ना कि एक मई को, बाकी सारे यहाँ पर बिल्कुल सही रहेंगे, ठीक है। फोर्टी टू आपका ये करंट का क्वेश्चन है, तो इसका अभी, अभी तो कोई इसका खास मतलब है नहीं, लेकिन फिर भी आप पूछा गया, एक बार मैं आपको बता देता हूँ, इसका रहेगा आंसर राजस्थान, ठीक है। आगे देखेंगे फोर्टी थ्री पर हम लोग आ जाएँगे, क्वेश्चन नंबर आपका है फोर्टी थ्री, और यहाँ पर क्या बोला गया, ये भी आपका क्वेश्चन करंट का है, तो इसका जो आंसर मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर नंबर आपको ऑप्शन नंबर बी रहेगा कि मार्च 18 में भारत सरकार ने वर्ष 2020 तक किसानों की यूरिया सब्सिडी बढ़ा दी। इसका उद्देश्य यानी कि पहल का उद्देश्य क्या था, तो वैधानिक नियंत्रित कीमतों पर यूरिया की पर्याप्त आपूर्ति सुनिश्चित करना, ठीक है।
आगे यहाँ यहाँ पर हम देखेंगे फोर्टी फोर देखेंगे कि कृषि उत्पाद के लिए एक नया मंच बेचने के लिए भारत सरकार ने शुरू किया, इसका नाम क्या है? तो ये आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है, क्योंकि ये आपका रहेगा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, तो पूछ सकता है। इसका नाम है ई रकम, आंसर नंबर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। आगे देखेंगे फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, तो ये भी आपका क्वेश्चन जो है वो करंट का ही है, ठीक है। तो इसका भी अभी आज के परिप्रेक्ष्य में इसका कोई बहुत ज़्यादा महत्व यहाँ पर नहीं रहेगा, लेकिन फिर भी हम इसका आंसर मैं आपको बता दें, इसका आंसर आपका संपदा है, ठीक है। नंबर आपका है फोर्टी सिक्स पे आते हैं। आ, कौन सा आपका यहाँ पर आ, गलत है, ये आपका रहेगा इंपॉर्टेंट, ठीक है। कौन सा आपका यहाँ पर गलत है, आंसर ए बी सी या डी, ठीक है। तो इसका आंसर आपका रहेगा यानी कि अमीटर, ये क्या आपका गलत है। बाकी सारे यहाँ पर बिल्कुल क्या रहेंगे आपके एकदम करेक्टर रहेंगे, ठीक है। क्योंकि जब भी हम लोग अमीटर की बात करेंगे, जब भी यहाँ पर हम लोग अमीटर की बात करेंगे, ठीक है, तो इसके जो आविष्कारक हैं उनका नाम क्या है, उनका नाम है फेडरिक, फेडरिक इनका नाम है फेडरिक ड्रैक्सलर, ठीक है। कौन, क्या इनका नाम है, फेडरिक ड्रैक्सलर, मैं लिख देता हूँ फ्रेडरिक, फ्रेडरिक, ठीक है, और ड्रैक्सलर इनका नाम है जिन्होंने इसका आविष्कार किया, ठीक है। फोर्टी सेवन सही आपको यहाँ पर करना है मिलान, आंसर आपका ए रहेगा, आपका बी रहेगा, सी रहेगा, या इसका जो आंसर नंबर आपका डी रहेगा, ठीक है। तो इसका आपका है ऑप्शन ए यानी कि माइक्रोवेव ओवन यानी कि स्पेंसर, आंसर नंबर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। फोर्टी एट अस्थायी रूप से संग्रहित डेटा के लिए उपयोग किया जाने वाला शब्द क्या आप यूज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, यानी शब्द का, वो शब्द का नाम बताना आपको, शब्द क्या है, उसे बोलते हैं हम लोग कैश डेटा बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कैश डेटा बोलते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, आंसर नंबर ए यानी कि कैश्ड डेटा। फोर्टी नाइन देखते हैं, अभिज्ञान शकुंतलम का लेखक कौन है, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन और एकदम आसान सा, जो कि पेपर में आप बहुत आसानी से कर लोगे, यानी कि आपका रहेगा कालिदास। लास्ट क्वेश्चन आपका जो पूछा गया है कि इनमें से कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खाता है, आंसर ए बी सी या डी, यानी कि हर एक टॉपिक से प्रश्न पूछा गया, आपको पूरा बेसिक पूरा नॉलेज होना चाहिए और आप एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो पेपर आपको पता चल गया कि कैसा कैसा क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको ऐसे ही अपनी तैयारी करते रहना लगातार, सभी बेसिक चीज़ों को आपको अच्छे से पढ़ लेना है। अगर यहाँ पर देखेंगे 150 नंबर क्वेश्चन कि यहाँ पर कौन सा आपका सही मिलान नहीं कर रहा है, तो इसका आंसर नंबर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ये आपका सही मिलान यहाँ पर नहीं करेगा, क्योंकि इसे लिखा है स्टीफन हॉकिंग ने लिखा है, इसलिए आपका ये अल्बर्ट आइंस्टाइन इसका गलत हो जाएगा, हो जाएगा, बाकी सारे ठीक रहेंगे, ठीक है। तो कुल मिला के ये 50 क्वेश्चन थे आपके, 50 क्वेश्चन आपके थे जो कि वीडियो परीक्षा में में पूछा गया था 18 वाले पेपर में, वो हमने आपको बता दिया है। तो किस किस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, वो हमने आपको बता दिया है। आपको इन सभी प्रश्नों को अच्छे से कर लेना जिससे कि पेपर में अच्छा एक स्कोर आप प्राप्त कर पाएँ, ठीक है। तो कंटिन्यू लगातार मैं वीडियो पेपर के लिए आपको प्रैक्टिस करवाता रहूँगा, आपको डिटेल में चीज़ों को देता रहूँगा। बस आपको कर लेना सब्सक्राइब और शेयर वगैरह आपको करते रहना है, ठीक है। तो टेक केयर, मिलते हैं हम लोग न्यू क्लास में।